Good morning students. Today we are going to understand paragraph A Visit to a Book Fair. Let us start it. A visit to a book fair. Visit का मीनिंग होता है दौरा करना। Book Fair हो गया पुस्तक मेला, एक पुस्तक मेले का दौरा। Reading is to the mind what exercise is to the body. जिस प्रकार शरीर के लिए कसरत का महत्व है, उसी प्रकार मन के लिए अध्ययन का या पढ़ने का महत्व है। जिस तरह शरीर को पावरफुल पावरफुल और बनाने के लिए और हेल्दी रखने के लिए एक्सरसाइज की जाती है, इसी तरह माइंड को पावरफुल और हेल्दी रखने के लिए रीडिंग की जाती है, पुस्तक का पुस्तकों का बुक्स का अध्ययन किया जाता है। Last Sunday, some of my friends and I had a chance to visit the Universal Book Fair. पिछले रविवार को मेरे कुछ दोस्तों को और मुझे यूनिवर्सल Book Fair में जाने का मौका मिला। It was organized at Government College Ludhiana. इसका आयोजन गवर्नमेंट कॉलेज लुधियाना में किया गया था। It was a spectacle to watch. Spectacle का मतलब होता है नज़ारा या तमाशा। यह नज़ारा देखने लायक था। Many publishing houses were participating. इस मेले में बहुत सारे प्रकाशक या प्रकाशन गृह जो थे वो हिस्सा ले रहे थे। पब्लिशिंग हाउस कौन से होते हैं? जो बुक्स को पब्लिश करते हैं, प्रिंट करवाते हैं। They had displayed a variety of books. उन्होंने विभिन्न प्रकार की पुस्तकों को प्रदर्शित किया। Which contained the wealth of knowledge and experience. जिनमें ज्ञान और अनुभव का खजाना था। I bought some books by V S Naipaul, a Nobel laureate. मैंने वी एस नैपॉल के द्वारा लिखी हुई कुछ पुस्त कुछ पुस्तकें, किताबें खरीदी जो कि एक नोबल पुरस्कार विजेता है। नोबल लॉरे लॉरेट का मतलब क्या है? नोबल पुरस्कार विजेता। In the afternoon we felt somewhat tired. दोपहर में हमें कुछ थकान महसूस हुई। We relieved our fatigue Having tea and snacks at a stall nearby. हमने पास ही की एक स्टॉल पर चाय और नाश्ता खा पी कर अपनी थकान को दूर किया। I was pleased to see that most of the visitors were young boys and girls. मुझे यह देखकर प्रसन्नता हुई कि मेले में ज़्यादातर जो दर्शक थे वो नौजवान लड़के और लड़कियां थे। Even small children were enthusiastically reading books. यहाँ तक कि छोटे बच्चे भी बड़े उत्साह से पुस्तकें पढ़ रहे थे। एंथुसियास्टिकली हो गया खुशी से, जोश से या उत्साह से। One of my friends settled for Harry Potter. मेरे मित्रों में से एक ने हैरी पॉटर पुस्तक खरीदने का मन बनाया। I bought a book of short stories for my younger brother. Younger हो गया छोटा। मैंने अपने छोटे भाई के लिए छोटी कहानियों की एक पुस्तक खरीदी। We returned home happy and contented. हम खुश और संतुष्ट होकर घर लौट आए। कॉन्टेंटेड मीन्स संतुष्ट। I hope students you are now able to understand the paragraph fully. Thank you very much.